मेरे प्यारे बहेनों भायों नमस्ते आशा है कि आप सभी लोग स्वास्त होंगे अने वाली तेज तारिक को आपकी पांचों विधान सबाव में वोट डाले जाएंगे यह चुनाव आपके लिए बहुत ही महतुपूर्ण चुनाव है क्यूंकि आपने पांच साल ऐसे सरकार देखी जिसने आपके बीच आलगाव पैदा करने के अलावा कुछ काम नहीं किया मेरे किसान भाई बहन इतनी महेन से देश के लिए अन उगाते हैं इन पांच सालों में आपको ना तो फस्तों का दाम मिला ना खाद मिली और ना ही सिचाई की सुईदाएं आपके उपर कर्ज कबोज है और आवारपशू आपकी फस्तों बर्बाद कर देते हैं ठीक यहीं हाल नोजवानों का है नोजवान अपने आने वाले कल के लिए महनत से पढ़ाय करते हैं नोकरी की तयारी करते हैं लेकिन भाजपा सरकार ने आपको घार बिता दिया सरकारी नोकरियों के बारा लाग पद खाली पड़े हैं लेकिन आपको नोकरिया नहीं दी गई हैं पित्रॉल, डीजल, रसोई गैस, सरसो तेल के दाम इतने बढ़ गए हैं कि आम लोगों के घर चलाना मुश्किल हो गया है मेरी बहने पाए पाए जोड़कर अपना घर परिवार चलाती हैं लेकिन महंगाई ने उनका जीवन दुबर कर दिया भेनों, भाईयों आपने हाल में ही कोरोना का कथिन समय देखा है एक तरफ आपको ओक्सीजन, दवाईया और अस्पताल में बेद नहीं मिले अपने प्रियजनों को खोया है जिन के लिए वही एक मात्र सहारा थे दुसरी तरफ लोकडाउन में आपके काम दंदे बंध हो गए आप सबने मीलों पैदल साफर करने की पीरा खुद जेली है मगर मोदी योगी सरकार ने एक गयर जिम्यदार सरकार का परिचय देते हुए आप सब की तकलीफों के बवजूद मूँ मोरे रखा और आखे बंद रखी इतना ही नहीं लोकडाउन में आप लोगों की प्रती उनका व्यवहर ठीक वहीं था सरकार ने आपको कोई राहत नहीं दी आपने देखा होगा कि सरकार ने आपका भोज हलका करने की वज़े आपकी महेनच से बनाए गई सरकारी कामपनियों को कोड़ी के दाम अपने चहेतों को बेज दिया लिहाजा बेरुजगारी काफी बढ़ गई है हम आपके क्षेतर के लिए कहीं विकास योजनाएं लेकर आये थी लेकिन मोदी योगी सरकार ने उन सबी पर रोक लगा दी राइबरेली के साथ सोतेला व्यवहार किया गया है आपने कांगरिस की राजनीटी देखी है कांगरिस की राजनीटी सेवा की और आपको अधिखार देने की है हमने मनरेगा जैसे कानून बना कर आपको रोजगार का अधिकार दिया जिसे आप अपने जीवन बहेतर बना सके लेकिन अफसोस की बात है कि ऐसे संकत के समय नरेगा का बाज़त बढ़ाने के बज़ाए कम कर लिया गया कांग्रिस ने लोकडाउन के दोराम भी सेवा की राजनीटी की आप घरों से दूर फसे थे आपको घर पोचाया जितनी भी आपकी मदद हो सकती थी हमने पूरा प्रयास किया सेवा और अधिकारों की राजनीटी के रास्ते पर चलते हुए ही उतर प्रदेश में कांग्रिस पार्टी एक नए राजनीटी का विजन लेकर आए है इसमें युवाओ को रोजगार, महिलाओ को अधिकार, किसान बहनों भायों को सुविदाय देने का और आम जनों को महंगाय से निजात दिलाने की योजनत है हमने महिलाओ के लिए शक्ती विधान, युवाओ के लिए भरती विधान और उतरप्रदेश के विकास के लिए उन्नत्ती विधान दयार किया है मुझे कुशी है कि प्रियांका ने इस बार 40% तिकत महिलाओ को दिये है उतरप्रदेश में पीछले 5 सालों में हमारी कर्यकर्ताओं ने बहुत महिनात की है जन्ता के हक की लराई लड़ते लड़ते हमारे 18,000 कर्यकर्ता जेल भेजे गए बहनों और भायों मैं अपने आपको आपके परिवार का एक अतूत हिस्सा मानती हूँ हम आपके जीवन को बहतर बनाने वाली राजनीती के प्रती समर्पित है हम आपको ऐसा वी धायक देना चाहते हैं जो दिन रात आपके लिए काम करें और आपको मजबूत बनाने वाली युजनाय बनाए इन चुनाओं में कांग्रेस पार्टी के हाथों को मजबूत कीजिए और अपने बविश्य को बैतर बनाने वाली राजनीती चुनिए राइबरेली के हमारे सभी उमिद्वारों को भरे मतों से जिताएए धिर उमिद्वारों